Welcome to YouTube channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer baby frock for three to four year baby girl, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने वन वन मीटर दो कॉटन और नेट फैब्रिक लिए हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक से दो रेक्टेंगल पीसेस कट किए हैं, जिसकी ब्रॉडनेस हमने ली है फिफ्टीन इंचेस और लेंथ हमने ली है एट इंचेस। दोनों को साथ में इस तरीके से हमें टू फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे अपर साइड में इस तरीके का हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे और हमें इसे कट कर लेना है टॉप पार्ट के लिए। और इसे ओपन करेंगे तो हमें दो पीसेस मिल गए हैं यहाँ पे फ्रंट और बैक के लिए। अब यहाँ पे हमने दो वेस्ट फैब्रिक कट किए हैं पार्ट को सीधा इसके ऊपर रखते हुए, और यहाँ पे हमने दो स्ट्रिंग्स रेडी किए हैं फ्रंट और बैक को अटैच करने के लिए इस तरीके से, जिसकी लेंथ हमने ली है नाइन इंचेस और यहाँ पे इस तरीके की फाइव इंचेस लेंथ की एक स्ट्रिप्स हमने रेडी की है, जिसे हमें फ्रंट साइड पे अटैच करना है सेंटर पे। तो यहाँ पे एक को राइट रखते हुए दूसरा इसके ऊपर हमें उल्टा रखना है वेस्ट फैब्रिक को, और यहाँ पे हम सेंटर मार्क करेंगे सबसे पहले, और सेंटर से दोनों साइड पे थ्री इंचेस पे हमें मार्क करना है इस तरीके से, जहाँ पे हमें स्ट्रिंग्स अटैच करनी है। इसलिए दोनों पार्ट्स पे हमें मार्किंग कर लेनी है मेन और बेस पे, और यहाँ पे इस मार्क को मिलाते हुए हमें स्ट्रिंग्स को अरेंज करना है इस तरीके से। और इस स्ट्रिप्स को भी यहाँ पे हम सेंटर पे अरेंज करेंगे टू फोल्ड करने के बाद। सेंटर पे हमें अरेंज करना है जहाँ से हमें बो को पास करना है इसलिए, और ऊपर से पूरे राउंड में हमें सिलाई करनी है। ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। तो ये देखिए हमने सिलाई कर ली है, और यहाँ पे अब हल्के हाथों से हमें नोचेस लगाने हैं इस तरीके से। और नोचेस लगाने के बाद फ्रंट साइड को हमें इस तरीके से राइट साइड पे टर्न कर लेना है। तो ये हमारा टॉप का फ्रंट साइड हमने राइट साइड में टर्न कर लिया है अच्छे से, और यहाँ पे बैक साइड पे स्ट्रिंग्स को हमें अटैच करना है। तो इस तरीके से अरेंज करें हम।
ये हमारा बैक का पार्ट है। तो इस तरीके से हमें अरेंज करना है और यहाँ पे भी हमें मार्किंग करनी है। तो सबसे पहले हम सेंटर मार्क करेंगे इसका। बैक साइड का हमें सेंटर मार्क करना है और सेंटर से दोनों साइड पे थ्री इंचेस पे हमें मार्क करना है लेफ़्ट और राइट में, इस तरीके से। और इस मार्क को मिलाते हुए हमें स्ट्रिंग्स को अरेंज करना है। इस तरीके से बैक का पार्ट हम सीधा रखेंगे और इसके ऊपर स्ट्रिंग्स को हमें अरेंज करना है मार्क को मिलाते हुए और इसके ऊपर जो हमारा बेस फैब्रिक है इसे उल्टा रखना है और यहाँ पे पूरे राउंड में हमें सिलाई करनी है। तो देखिए हमने सिलाई कर ली है और इसे राइट साइड पर टर्न कर लिया है। तो ये हमारा टॉप का पार्ट हमने रेडी कर लिया है और यहाँ पे स्टिप्स को इस तरीके से हमें मोड़ना है और ऊपर से हमें सिलाई करनी है यहाँ पे। ये देखिए हमने इस तरीके से सिलाई कर ली है। अब यहाँ पे बॉटम के पार्ट्स के लिए हमने दो दो रेक्टेंगल पीसेस कट किए हैं नेट फैब्रिक से और बेस फैब्रिक से, इस तरह से, जिसकी ब्रॉडनेस हमने ली है सिक्सटी इंचेस और लेंथ हमने ली है सिक्सटीन इंचेस और यहाँ पे बेस फैब्रिक की ब्रॉडनेस हमने ली है ट्वेंटी इंचेस और लेंथ हमने ली है थर्टीन इंचेस, जिसकी अपर बॉर्डर पे हमें बड़े नंबर की सिलाई करनी है चारों पार्ट्स में और यहाँ पे हम गैदरिंग करेंगे और बॉटम का पार्ट हमें रेडी करना है। तो ये देखिए हमने सिलाई कर ली है और यहाँ पे एक धागे को अलग करेंगे हम और एक हल्के हाथ से खींचते हुए पूरी ब्रॉडनेस में गैदरिंग करना है और हमें बॉटम का पार्ट यहाँ पे रेडी कर लेना है दोनों पार्ट्स में। ये देखिए हमने नेट और बेस फैब्रिक को हमने गैदरिंग कर लिया है, दोनों पार्ट्स हम रेडी कर लिए हैं और हमने जो टॉप का पार्ट बनाया है इसे इसके ऊपर हमें उल्टा रखना है और हमें सिलाई करनी है। इसी तरीके से बैक का पार्ट भी बॉटम के साथ अटैच करेंगे। तो ये देखिए हमने सिलाई कर ली है और टॉप और बॉटम को हमने जॉइंट कर लिया है। अब दोनों को रॉन्ग साइड पे टर्न करना है इसकी फिटिंग के लिए। तो फ्रंट और बैक को रॉन्ग साइड पे टर्न करेंगे। सबसे पहले नेट फैब्रिक को फिटिंग करना है और बेस फैब्रिक को भी हम फिटिंग करेंगे वन इंच की डिफरेंस में हमें सिलाई करते हुए।
फ्रॉक को फिटिंग कर लेना है और बेस फैब्रिक के नीचे वाले बॉर्डर को भी हमें फोल्ड करना है। रॉन्ग साइड पे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है। ये देखिए हमने फ्रॉक को फिटिंग कर लिया है, राइट साइड पे टर्न कर लिया है और यहाँ पे फाइनली हमने बो रेडी किया हुआ है फैब्रिक से, जिससे यहाँ से हमें पास कर लेना है। ये जो हमने रिंग रेडी की है यहाँ पे, यहाँ से हम पास करेंगे और सेंटर पे हम अरेंज करेंगे और इसी के साथ ही डिज़ाइनर बेबी फ्रॉक हमारा रेडी है। दोस्तों अगर आपको ये हमारी डिज़ाइन अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और उस बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस की इंफॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.